हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class eleventh biology NCERT chapter one दोस्तों हमारा चल रहा है, जिसमें आज की इस वीडियो में हम देखेंगे नामकरण या कि नॉमेनक्लेचर किसे कहते हैं। देखिए, नामकरण की यदि हम बात करते हैं तो चाहे वो कोई भी प्लांट हो, चाहे कोई भी एनिमल्स हो, उसमें जीवों का जो नामकरण है, चाहे वो कोई भी लिविंग्स हो, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल्स हो, तो इनमें जो नामकरण होता है वो दो प्रकार से होता है। तो कोई भी यदि जीव है तो इनमें नाम जो है दो प्रकार से होते हैं। एक तो नाम होता है साधारण नाम, या इनको हम कहते हैं देसी नाम। इसके अलावा जो दूसरा नाम होता है वो होता है साइंटिफिक नेम, यानी कि वैज्ञानिक नाम। जब चलिए सबसे पहले देखते हैं साधारण नाम या देसी नाम किसे कहते हैं। तो देखिए, साधारण नाम या देसी नाम में क्या होता है कि कोई भी साधारण या देसी नाम जो होते हैं ये प्रायः स्थानीय नाम होते हैं। मतलब जिस स्थान पे वह वह जीव या पेड़ पौधे पाए जा रहे हैं वह उस पर्टिकुलर स्थान का नाम होता है। तो जैसा कि गांव में आप लोगों ने देखा होगा कि ग्रामीण क्षेत्रों में अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग जीवों को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। तो ये प्रायः स्थानीय नाम होते हैं। साधारण नाम का मतलब ही है कि जो अपने अपने हिसाब से जो अलग-अलग जगह लोग अपने से नाम देते हैं जीवों को, वो नाम। तो ये नाम प्रायः स्थानीय नाम होते हैं और ये नाम किसी विशेष गुण की ओर संकेत करते हैं। यदि हम साधारण नाम की बात करते हैं तो साधारण नाम जो है वो स्थानीय नाम होने के कारण विभिन्न क्षेत्रों, स्थानों अथवा देशों में अलग-अलग होते हैं। मतलब चूंकि यह स्थानीय नाम है तो स्थानीय नाम अलग-अलग जगहों में अलग-अलग होंगे। मतलब अलग-अलग स्थानों पे किसी एक ही जीव को अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। अलग-अलग देशों में एक ही जीव को अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, क्योंकि साधारण या देसी नाम तो स्थानीय नाम है। मतलब जिस पर्टिकुलर स्थान विशेष में कोई भी जीव या कोई भी प्लांट पाया जा रहा है वो स्थान का नाम देंगे। तो यहां पे आप समझ सकते हैं कि साधारण या देसी नाम का मतलब क्या होता है कि एक प्रकार का स्थानीय नाम जो कि पर्टिकुलर एक जगह विशेष के हिसाब से नाम दिया जाता है। जैसे कई सारे अलग-अलग जगह हैं तो वहां पे किसी भी जीव को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। यहां पे आप एग्जाम्पल भी समझ सकते हैं कि देखिए, कोई भी जैसे एक जीव है तो उस एक ही जीव को अलग-अलग देशों में अलग-अलग स्थानीय नामों से जाना जाता है। यहां पे आप एक एग्जाम्पल के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि साधारण या जो देसी नाम होते हैं ये अलग-अलग स्थानों पर किसी भी जीव के अलग-अलग नाम हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम गौरैया का एग्जाम्पल लेते हैं, जिसको आप लोग स्पैरो कहते हैं। तो स्पैरो या गौरैया की यदि हम बात करते हैं तो बेसिकली जो भारतीय गौरैया होती है, तो भारतीय गौरैया को इंग्लैंड में क्या कहते हैं, हाउस स्पैरो कहते हैं। वहीं स्पेन में इसको क्या कहते हैं, पार्डुल कहते हैं। इसके अलावा हॉलैंड में क्या कहते हैं, मुस कहते हैं। और जापान में क्या कहते हैं, सुजुन कहते हैं।
तो इतने नामों से जाना जाता है। मतलब कोई भी यदि भारतीय गौरैया है तो इसको अलग अलग स्थानों पे अलग अलग नामों से जाना जाता है। और यही नहीं कि भारतीय गौरैया बस को जितने भी ग्रामीण या जितने भी एनिमल्स हैं उनको अलग अलग स्थानों पर अलग अलग देसी नामों से या साधारण नामों से जाना जाता है। कई सारे एग्जाम्पल हैं। तो ओवरऑल जो भी जीव हैं तो वो जिस स्थान विशेष के हैं वहां उनको एक अलग नाम दिया जाता है जो कि स्थानीय या देसी नाम होते हैं। तो साधारण या देसी नाम में आप लोगों ने क्या देखा कि ये प्राय स्थानीय नाम होते हैं, मतलब अलग अलग स्थानों पर जो साधारण नाम होते हैं वो किसी भी जीव के अलग अलग हो सकते हैं। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। आपने गौरैया का एग्जाम्पल यहां पे देख भी लिया है। अब इसके अलावा एक चीज और हो सकती है। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि अलग-अलग जंतुओं के लिए एक ही नाम प्रयोग किया जाता है। देखिए जंतु तो अलग-अलग रहेंगे लेकिन उनके लिए सामूहिक रूप से एक ही वर्ड का यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे आप देख सकते हैं जैसे जो अर्थवार्म होता है, अर्थवार्म और एस्कैरिस, इन दोनों के लिए ही नाम केचुआ प्रयोग किया जाता है। मतलब अर्थवार्म और एस्कैरिस दोनों को ही हिंदी में क्या कहा जाता है, केचुआ कहा जाता है। क्योंकि ओवरऑल दोनों देखने में आपको, चाहे वो अर्थवार्म हो चाहे वो एस्कैरिस हो, दोनों एक जैसे दिखते हैं, तो इनको सामूहिक रूप से क्या कहते हैं, केचुआ कहते हैं। तो केचुआ आप लोगों ने देखा होगा, अर्थवार्म व एस्कैरिस इनको सामूहिक रूप से क्या कहते हैं, केचुआ कहते हैं। तो यदि यदि अलग अलग यहाँ पे जीव हैं तो उनके एक नाम भी दिया जा सकता है। मतलब देखिए जैसे एक जीव को अलग अलग स्थानीय नामों से जाना जाता है, उसी प्रकार अलग अलग जीवों के लिए एक नाम का भी यूज किया जाता है। तो यहां पे आप लोगों ने क्या देखा कि साधारण या देसी नाम में क्या होता है कि किसी भी एक जीव का नाम अलग अलग स्थानों पर या अलग अलग देशों पर अलग अलग हो सकता है। उसी प्रकार कुछ ऐसे जीव हैं जिनके लिए सामूहिक रूप से एक ही नाम प्रयोग किया जाता है। मतलब जीव तो अलग अलग रहेंगे लेकिन उनके लिए एक ही वर्ड यूज किया जाता है। और इन्हीं कारणों के चलते किसी भी जीव के लिए एक ऐसे नाम की आवश्यकता उत्पन्न होती है जिससे कि उसे संपूर्ण विश्व में वैज्ञानिक जो हैं आसानी से समझ सकें। अब देखिए यदि आपस में मान लीजिए किसी भी साइंटिस्ट को किसी के बारे में रिसर्च करनी है तो वह अलग-अलग देशों में जाएगा तो वह अलग-अलग भाषा में वहां पुकारा जाएगा। तो साधारण या देसी नाम यदि वहां पे जाके बोलेगा, यदि मान लीजिए इंडिया का कोई भी साइंटिस्ट है या इंडिया के कोई भी व्यक्ति हैं, उनको यदि किसी के बारे में सर्च करनी है, जैसे मान लीजिए गौरैया के बारे में ही सर्च करनी है, तो अब वो मान लीजिए जापान गए, वहां पे यदि वो गौरैया बोलेंगे तो उनको तो समझ में आएगा नहीं कि गौरैया का गौरैया किसको कहते हैं। तो इसलिए एक ऐसे नाम की आवश्यकता पड़ी जिसका कि हर जगह एक ही नाम हो। तो इस प्रकार से फिर आगे चल के वैज्ञानिक नामकरण हुआ। तो साधारण या देसी नाम में क्या था कि एक ही जीव का नाम अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग हो जाता है, लेकिन इस कमी को सुधारते हुए फिर आगे एक वैज्ञानिक नाम दिया गया। तो वैज्ञानिक नाम जो है किसी भी पर्टिकुलर, चाहे वो एनिमल्स हो, चाहे वो जीव हो, चाहे वो कोई भी प्लांट हो, उनके लिए एक पर्टिकुलर वैज्ञानिक नाम दिया जाता है जिससे कि वह संपूर्ण विश्व में उसी नाम से जाना जाता है। तो साधारण या देसी नाम आपको समझ गए समझ गए होंगे आप कि साधारण या जो देसी नाम होते हैं ये प्रायः स्थानीय नाम होते हैं और ये किसी स्थान विशेष से संबंधित होते हैं और अलग अलग स्थानों पर, क्षेत्रीय स्थानों पर जो साधारण या देशी नाम है वो अलग अलग हो सकते हैं। इसके बाद देखिए जो दूसरा नामकरण है वो है वैज्ञानिक नामकरण। तो वैज्ञानिक नामकरण में आप यहां पे देख सकते हैं कि जब कोई भी वर्गिकी विज्ञ यदि है या कोई भी वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट है, तो किसी भी जंतु समूह की पहचान करके उसका वर्णन करते हैं तो वह उस जंतु समूह को एक उचित वैज्ञानिक नाम देते हैं और उसी एक वैज्ञानिक नाम से वह जंतु सब जगह जाना जाता है। मतलब कोई भी यदि वैज्ञानिक है, किसी भी पर्टिकुलर समूह या किसी भी एनिमल्स या प्लांट की खोज करते हैं तो वो सबसे पहले उसको पहचान करने के बाद उनकी वर्गीकरण तो करते हैं, साथ ही साथ उनको एक वैज्ञानिक नाम देते हैं और उसी वैज्ञानिक नाम से वो जीव हर जगह जाना जाएगा, या कोई भी प्लांट है तो वो हर जगह जो है उसी वैज्ञानिक नाम से जाना जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। इसका एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए गौरैया है, तो गौरैया को भले ही क्षेत्रीय या स्थानीय नामों में अलग अलग नाम से जाने जाते हैं, लेकिन गौरैया का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है पैंसर डोमेस्टिका। तो गौरैया को आप चाहे किसी भी देश में चले जाओ, वहां आपको पैंसर डोमेस्टिका ही वैज्ञानिक नाम मिलेगा। तो वैज्ञानिक नाम क्या होता है, किसी भी पर्टिकुलर जीव या प्लांट का एक फिक्स नेम होता है, मतलब उसी एक नाम से वो जीव हर एक जगह जाना जाएगा। मतलब वैज्ञानिक नाम जो है कुल मिलाकर के सभी जीवों का खाली एक ही होता है और उसी एक वैज्ञानिक नाम से वह जीव अलग अलग स्थानों पर भी उसी एक वैज्ञानिक नाम से जाना जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने समझा कि जो नामकरण होता है ये दो प्रकार से होता है, एक तो होता है साधारण या देसी नाम और दूसरा है वैज्ञानिक नाम। तो साधारण या देसी नाम में आपको लिखना है कि ये प्रायः स्थानीय नाम होते हैं और इनके नाम जो है अलग अलग स्थानों पर अलग अलग हो सकते हैं। और वहीं यदि वैज्ञानिक नाम की बात करते हैं तो वैज्ञानिक स्थान जो है, कोई भी वैज्ञानिक यदि किसी भी एनिमल्स या प्लांट की खोज करता है तो वो सबसे पहले उसको क्या देता है, पहचान करने के बाद एक पर्टिकुलर वैज्ञानिक नाम देता है और उसी एक वैज्ञानिक नाम से वह जीव जो है हर जगह जाना जाएगा। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।